हे जे राष्ट्रवादी चा बाप्तित जालेल आहे एका एक कोना चा मित्रत्वा साथी केलल नहीं भाजपली एक हाती सकता महाराष्टा मदे कशीर या साथी कुकंब तोड लेला है दिसेंबर में लोग सभा और महाराष्टी की विजान से भेका एलेक्शन हो सकता है हमने शॉटकट नहीं लिया इसलिए हम हमारे बार में बात कर सकते हम दुसरे बार में बात लेक्शन तुम्हाला करतो कि तुम्ही थोड़ोसा आधिकरेंची बोला कि जनरली लोग सभा इलेक्शन अनि विजान सभा इलेक्शन होने आप पुर्वी पास चे साहा महीने अधी जे सगी EVM अस्ताथ ते जो चेकिंग करने साथी आधिकरन सांगीत्र जार्नले केंदरा पुर्वी चार दिवसा पुर्वी कदाचित इंस्ट्रक्शन्स खाली आले ले आहे इव्यम मशीन चेक कराला सुरवा करां तम इलेक्शन 24 ना होनार नाही इलेक्शन है इसेंबर ला जे लोग से बैसे इलेक्शन होनार तो जबा महाराश्चित विदास्वा सभा पुनार आणि हे ज कैसे होता है कि कोई भी लोग सभा का इलेक्षन या स्केट इलेक्षन जब भी डिकलेर होता है या वोने का संभावना होती है तो उसके पाच चे महिने पहले इबियम मशीन की चेकिंग होती है उसको कुछ लाइसेंसिंग कहते है चार दिन पहले महाराश्टर की विवित जो अधिकारी है उनसे आप थुड़ा सा जानकारी ले लो प्राइवेट में वो उपनली तो नहीं बताएंगे लेकिन चार दिन पहले अल्रेडी इंस्ट्रक्शन आ गए कि आपके पास जो इबियम मशीन है या मैनिफेक्ट्रिंग करना पड़ेगा वो करने के लिए चालू कर लो तो इससे अंदाजा यह आता है कि लोगसभा इलेक्शन के डिसेंबर में हो सकते हैं और महाराश्टा का जो इलेक्शन जो अक्टोबर दोजाश चोबिस मे वो भी लोगसभे के साथ होगा और इसका मुख्यकारन करना टका है करना टका में भाजपा का जो हार हुआ उससे लोगसभे के जो नंबर जे वो कम हो सकते हैं और वो अंदाज वो अभी मध्यपिदेश में भी है वो अंदाज उत्तरकंड में भी है वो अंदाज अभी हरिय जना भी है और महारश्चा में तो परिस्थी बहुत इकिराफ है इसलिए अभी दिसेंबर में लोगसभा और महारश्चा की विदान सभेका एक आपको बताता हो कोई भी इडी जैसी ताकत हो या पैसे की ताकत है या पावर की ताकत हो उससे सबसे बड़ी ताकत है लोग तंतर की ताकत है लोग शाही की ताकत है लोगों की ताकत है और लोगों को आज भी अगर आप पूछो तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जो 2014 क ये बात महाराष्टा का जो राजनीती है वो बहुत खराब हो गया है लोगों के ये मालू में लोगों को पदल चाहिए लोगों का अच्छा विचार चाहिए ये देखो अभी हम जिस विचार के साथ है और आगे वाला जो रास्ता है वो बहुत कटीन है उसमें बहुत ताकर लगाने पड़ेगी लोगों के पास जाना पड़ेगा हमने वो रास्ता चूज किया है हमने शॉटकट नहीं लिया इसलिए हम हमारे बारे में बात कर सकते हम दूसरी बात लेके जिए पावार साहिब उससे मना ले ओते कि आमें कोटाच जाना नाई वोगरी निवर नुकायोगा तड़े आज़ा प्रेटिशन दाखर के लिए लिए आसे दिखिल करते ते आमों ये पावार साहिब है देशा झाल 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 झाल